नवलगढ़ राजस्थान के झुंझुनू जिले की एक तहसील है। यह मुकुंदगढ़ के उत्तर में 15 किलोमीटर और डूंडलोद से 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। 18वीं शताब्दी में स्थापित इस कस्बे में शेखावाटी प्रदेश की कुछ अत्यंत सुंदर कलाकृतियाँ मौजूद हैं। नवलगढ़ की स्थापना ठाकुर नवल सिंह बहादुर जी ने सत्रह ईस्वी में की थी। मारवाड़ी समुदाय के कई महान व्यापारिक परिवार नवलगढ़ मूल के हैं। नवलगढ़ उच्च दीवारों और अलग अलग दिशाओं में चार फाटकों, अगुना दरवाज़ा, बावड़ी दरवाज़ा, मंडी दरवाज़ा और नानसा दरवाज़ा से मिलकर सुसज्जित घेरे में सुरक्षित किया गया था। अगर पर्यटन स्थल की बात करें तो यहाँ पर रंग बिरंगा बाज़ार और अनगिनत हवेलियाँ और महीन वास्तुकला के साथ यहाँ का विशाल किला इस जगह को दर्शनीय स्थल बनाता है। यहाँ कुछ मुख्य हवेलियाँ भी हैं, जैसे आनंदी लाल पोदार हवेली, आठ हवेली, होडराज पाटोदिया हवेली, जहाँ देश विदेश से पर्यटक घूमने के लिए आते हैं। यहाँ पर दो किले भी स्थित हैं। महल का होटल रूप निवास एक सुंदर विरासत संपत्ति है और यहाँ आधुनिक सुविधाएँ उपलब्ध हैं। इस महल में विशाल रंगीन कमरे, आरामदेह व्यवस्था, अदब के साथ आतिथ्य तथा संकल्पना पर आधारित शाम का मनोरंजन और साथ में भोजन भी उपलब्ध है। अगर बात करें नवलगढ़ किले की तो यह किला वर्ष सत्रह में स्थापित किया गया था। यह वर्तमान में काफ़ी हद तक खंडहर बन चुका है। आग्नेय दिशा में केवल एक ही कमरे में सुंदर मीनाकारी तथा पुराने जयपुर तथा नवलगढ़ के चित्र देखने को मिलते हैं। यहाँ जाने के लिए एक मिठाई की दुकान से होकर गुजरना होता है, जिसके लिए शुल्क देना पड़ता है। इस किले का बाकी का हिस्सा एक बहुत बड़ा फल तथा सब्जियों का बाज़ार और दो बैंक इस्तेमाल करती हैं। नवलगढ़ की हवेलियाँ देश विदेश से कई सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित करती है। नवलगढ़ किले के पश्चिम में हवेलियों का एक समूह है, जिसे आठ हवेलियाँ कहा जाता है। इन हवेलियों पर बनी नक्काशी आधुनिकता के साथ मेल खाती है। एक चित्र में भाप का इंजन है तो अन्य में बड़े हाथी, घोड़े तथा ऊँट की प्रतिमाएँ हैं। इन हवेलियों के सामने कस्बे की प्रसिद्ध मोरारका हवेली स्थित है, जिसमें कुछ बहुत ही सुंदर चित्र देखने को मिलते हैं। इसमें भगवान श्री कृष्ण से जुड़ी कथाओं पर आधारित सूक्ष्म चित्र भी विद्यमान हैं। वर्तमान में इस हवेली में कोई नहीं रहता है तथा आँगन हमेशा बंद रहता है। सिर्फ कुछ मुख्य कार्यक्रम के अवसर पर ही इसे खोला जाता है। उत्तर दिशा में हेमराज कुलवाल हवेली स्थित है, जो सन 1931 में बनवाई गई थी। इस हवेली के द्वार पर गांधी जी तथा जवाहरलाल नेहरू के साथ कुलवाल परिवार के सदस्यों के चित्र मौजूद हैं।
नवलगढ़ में देखने लायक अन्य हवेलियों में भक्तों की छोटी हवेली, परशुरामपुरिया हवेली, धारनी धाकरा हवेली, चौखारिया हवेली, हीरालाल सरावगी हवेली तथा गिवराज का हवेली प्रसिद्ध है। एवं साथ ही डॉक्टर रामनाथ पोदार हवेली संग्रहालय भी स्थित है, जिसमें भित्ति चित्रों की देखभाल की जाती है तथा नए चित्र भी शामिल होते रहते हैं। नवलगढ़ के कुछ प्रमुख पर्यटन स्थलों में यहाँ का किला, Roopniwas palace, Sheesh Mahal, Podar college tower, Lakshmi Narasimha मंदिर तथा गोपीनाथ जी का मंदिर दर्शनीय आकर्षण स्थल हैं। यहाँ की हवेलियों में बनी सुंदर फ्रेस्को पेंटिंग्स दुनिया भर से विदेशी सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित करती है। इसी के चलते शेखावाटी अंचल को राजस्थान की ओपन art gallery तक की संज्ञा दी गई है। सन 1830 से 1930 के दौरान व्यापारियों ने अपनी सफलता और समृद्धि को प्रमाणित करने के उद्देश्य से सुंदर एवं आकर्षक चित्रों से युक्त हवेलियों का निर्माण कराया, जिनमें भक्तों की हवेली, छोटी हवेली, परशुरामपुरिया हवेली, छाउछरिया हवेली, शेखसरिया, मोरारका की हवेली एवं पोदार हवेली आदि प्रमुख हैं। हवेलियों के रंग शान शौकत के प्रतीक माने गए हैं। समय गुजरता गया तो परंपरा और विरासत का रूप धारण कर ये हवेलियाँ आज वर्तमान पीढ़ी को अपनी पुरानी शान से अवगत कराती है। कलाकारों की कल्पना जितना उड़ान भर सकती थी, वह सब इन हवेलियों की दीवारों पर आज देखने को मिल जाता है। नवलगढ़ में ठहरने के लिए शानदार होटल एवं गेस्ट हाउस भी उपलब्ध हैं। इनमें से Roop Niwas palace, hotel Nawalgarh plaza, Apni hotel, hotel Apni Dhani, hotel city palace, Naval hotel, Teej hotel आदि प्रमुख हैं। अगर शिक्षा के क्षेत्र की बात करें तो शेखावाटी राजस्थान के अग्रणी क्षेत्र में माना जाता है। पिलानी, लक्ष्मणगढ़ और नवलगढ़ ने शैक्षिक परिदृश्य को संवारने का काम अभूतपूर्व तरीके से किया है। राजस्थान के सबसे पहले महाविद्यालय सेठ ज्ञानीराम बंशीधर पोदार महाविद्यालय नवलगढ़ में ही स्थित है। इसकी स्थापना सन 1921 में हुई थी। स्वयं महात्मा गांधी जी इस कॉलेज के ट्रस्टी थे। नवलगढ़ में सीबीएसई से मान्यता प्राप्त स्कूल के अलावा पॉलिटेक्निक एवं डूंडलोद में इंजीनियरिंग कॉलेज स्थित है। साथ ही यहाँ एक सरकारी कॉलेज भी है।